Madhya Pradesh में कांग्रेस की सरकार बने एक साल होने वाला है। इस एक साल में कमलनाथ सरकार ने अपने घोषणा पत्र में किए कई दावों को हकीकत में तब्दील किया, लेकिन इसके बावजूद सड़क से लेकर विधानसभा तक विपक्ष ने कमलनाथ सरकार को जमकर घेरा, जिसके चलते कई बार सदन की कार्रवाई बाधित भी हुई। लेकिन अब विपक्ष को ऐसा करना भारी पड़ सकता है, क्योंकि हंगामा करने वाले विधायकों पर लगाम लगाने के लिए सरकार ने एक प्लान तैयार किया है। संसद का सत्र हो या राज्य की विधानसभा का सत्र, अक्सर सदन विपक्ष के हंगामे की भेंट चढ़ जाता है। हाल ही में संसद के शीतकालीन सत्र में भी ऐसा ही देखने को मिला था, लेकिन Madhya Pradesh की सरकार उन विधायकों पर अब सख्ती बरतने पर विचार कर रही है जो विधानसभा के काम में बाधा डालते हैं। जी हाँ, Madhya Pradesh सरकार विधानसभा की कार्यवाही में बाधा पहुँचाने वाले माननीयों पर अब सख्ती की तैयारी में है। कमलनाथ सरकार ने हंगामा करने वाले विधायकों का वेतन भत्ता रोकने की योजना बनाई है। दरअसल कार्यवाही के बीच हंगामा या शोर शराबे की वजह से सदन में महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा ही नहीं हो पाती है। इसके मद्देनजर ही हंगामा रोकने की कवायद की जा रही है। आपको बता दें कि विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस ने वचन पत्र में आमजनों से वादा किया था कि सदन में हंगामा करने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। सदन में हंगामा हुआ तो विधायकों को उस दिन का भत्ता नहीं मिलेगा। विधायकों के वेतन भत्ता एक लाख रुपए से ज्यादा है। सत्र के दौरान विधायकों को पंद्रह सौ रुपए प्रतिदिन अलग से वेतन भत्ता भी मिलता है। वहीं विधानसभा की कार्यवाही में प्रतिदिन 40 लाख रुपए से ज्यादा का खर्च आता है। ऐसे में महत्वपूर्ण मुद्दों पर सदन में हंगामा होने पर अहम मुद्दों पर चर्चा नहीं हो पाती है। विधानसभा की कार्यवाही में हंगामा करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की व्यवस्था छत्तीसगढ़ में भी लागू है। छत्तीसगढ़ में सदन में हंगामा करने वाले माननीयों के भत्ते में कटौती की जाती है। पिछली BJP सरकार में भी इस व्यवस्था को लागू करने पर चर्चा हुई थी। विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीता शरण शर्मा ने सदन की बैठकों के पहले सर्वदलीय बैठक शुरू करने की परंपरा शुरू की थी ताकि सदन में उठाए जाने वाले विषयों पर चर्चा हो सके, लेकिन इसका असर कम ही दिखा और व्यवस्था सही तरीके से लागू नहीं हो सकी। ऐसे में अब Madhya Pradesh में ये व्यवस्था कितनी कारगर साबित होती है, ये देखना होगा। db live की रिपोर्ट।